हेलो फ्रेंड्स, study Classes की यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, आप लोग यहाँ पर चार्ट पेपर पर देख रहे हैं कि एक आइसोमेट्रिक व्यू में सबसे पहले हमको एक फिगर डायग्राम दिया है, जिसका हमें क्या बनाना है, orthographic Projection बनाना है। यानी इसको तोड़ तोड़ करके अलग अलग व्यू में, front view, side view and top view में अलग अलग करके हमें इसे orthographic Projection बनाना है, यानी आइसो आई ऑर्थोग्राफिक व्यू बनाना है। सबसे पहले यहाँ पर हम आप लोगों को दिखाना चाहते हैं कि एक Engineering Drawing में यूज किए जाने वाला जो कंपोनेंट्स होता है वह होता है एमडी, यानी मिनी ड्राफ्टर होता है। मिनी ड्राफ्टर होना चाहिए आप लोगों के पास, पेंसिल होना चाहिए, कंपास होना चाहिए और प्रोटेक्टर होना चाहिए। सबसे पहले आप लोगों को हम बता देना चाहते हैं कि Engineering Drawing के लिए इंपॉर्टेंट्स कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, वह कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट्स जो होता है हमारा, वो होता है ड्राइंग बोर्ड। क्या होना चाहिए सबसे पहले Engineering Drawing, यानी कोई भी ड्राइंग बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक ड्राइंग बोर्ड की आवश्यकता होती है, जिस ड्राइंग बोर्ड पर हम इस ए फोर साइज चार्ट को सेट करते हैं। टेप लगा सकते हैं या क्लिप की सहायता से उस ड्राइंग बोर्ड पर हम इस चार्ट को लगा देते हैं। उसके बाद ड्राइंग बोर्ड होना चाहिए। ड्राइंग बोर्ड के बाद टी स्क्वायर होना चाहिए। टी स्क्वायर जो ITI वाले बच्चे यूज करते हैं, टी स्क्वायर का यूज किया जाता है। जैसे टी स्क्वायर का यूज किया जाता है ITI वाले बच्चों के द्वारा, और उसी तरह से Diploma वाले बच्चों के लिए यूज किया जाता है एमडी। वही होता है मिनी ड्राफ्टर, जिसको हमने आप लोगों को पहले दिखा चुका है। यही जो है एक मिनी ड्राफ्टर होता है। इस मिनी ड्राफ्टर की सहायता से आप किसी भी ड्राइंग को बनाने के लिए सबसे पहले इस मिनी ड्राफ्टर को, जो ड्राइंग होता है, ड्राइंग के लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड के ऊपर वाले कॉर्नर पर यहाँ पर सेट किया जाता है इस मिनी ड्राफ्टर को। ड्राइंग के लेफ्ट साइड के ऊपर वाले कॉर्नर में इस ड्राइंग बोर्ड को सेट कर दिया जाता है। उसके बाद से इस मिनी ड्राफ्टर को रोटेट कर करके इस ड्राइंग को आसानी से बनाया जा सकता है। और इसके द्वारा बनाया गया जो ड्राइंग होता है, इसके द्वारा जो ड्राइंग बनाया जाता है उसमें एमएम का भी एरर नहीं आता है। यानी ड्राइंग बोर्ड के यूज के द्वारा जो बनाया जाता है ड्राइंग, उसमें एमएम का भी एरर नहीं आता। जैसे मान लीजिए हमें जो यहाँ पर एमएम दिया रहेगा, जो डायमेंशन दिया रहेगा उस डायग्राम का, वही डायग्राम यहाँ पर हम उतना एमएम के ले लेंगे और उसके बाद से यहाँ पर हम उसे उतना ही एमएम का बनाएंगे तो थोड़ा सा भी एरर नहीं आएगा। जब ड्राइंग बोर्ड पर हम आप लोगों को फिगर बनाकर दिखाएंगे, उसमें दिखाएंगे कि ड्राइंग बोर्ड पर एमडी का यूज कैसे किया जाता है। फिलहाल हम यहाँ पर आप लोगों को एक फिगर बनाए हुए हैं, उसे समझाएंगे कि कैसे इसको यहाँ पर ऑर्थोग्राफिक व्यू में बनाया गया है। तो ये देखते हैं, इस फिगर को कैसे ऑर्थोग्राफिक व्यू बनाते हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर जो फिगर बनाया है यह बनाया गया है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में। किस एंगल में बनाया गया है? थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में बनाया गया है। थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में इस फिगर को बनाया गया है। फ्रेंड्स, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन और फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में क्या होता है, तो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन जो होता है इसमें टॉप व्यू ऊपर बनता है और फ्रंट व्यू नीचे बनता है, और फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में फ्रंट व्यू जो होता है ऊपर बनता है और टॉप व्यू नीचे बनता है, और साइड व्यू हमेशा जो है राइट साइड में ही बनता है किसी भी डायग्राम में। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं कि कैसे यहाँ पर डायग्राम को बनाया गया है। एक बात और फ्रेंड्स, इसके पहले हम बता चुके हैं जो जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे कि टाइप्स ऑफ लाइन यानी Engineering Drawing में लाइन कितने प्रकार के होते हैं, इसका वीडियो इसके पहले हम बना चुके हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जा चुका है। टाइप्स ऑफ पेंसिल दिया चुका दिया जा चुका है। यहाँ पर पेंसिल को एक बार और डिस्कस कर देते हैं। पेंसिल जो हमारा होता है वह टोटल कितने प्रकार के होते हैं? टोटल हमारा आठ प्रकार के होता है। कौन कौन सा पेंसिल होता है? होता है एच बी होता है, one H, two H, three H, four H, और क्या होता है one B, two B, three B. आठ प्रकार के हमारे पेंसिल होते हैं जिनका अलग अलग स्थान पे यूज किया जाता है। तो इस तरह का वीडियो काफ़ी पहले बना चुके हैं, जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं, जिसके सहायता से यदि आप लोग उसको पढ़ लेते हैं तो उसके थ्रू आप लोग किसी भी ड्राइंग को साफ सुथरा बना सकते हैं। और ड्राइंग में सबसे इम्पॉर्टेंट जो होता है क्लीन, यानी क्लीन होना चाहिए। कोई भी ड्राइंग बनाइए आपका वह क्लीन होना चाहिए। जब आपका क्लीन रहेगा ड्राइंग तो एग्जामिनर को देखने में अच्छा लगेगा और आप अच्छा नंबर उठा पाएंगे। आइए चलते हैं इस ड्राइंग को कैसे बनाना है इसको देखते हैं। दिया फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक डायग्राम दिया है। इस डायग्राम का हमें ऑर्थोग्राफिक व्यू बनाना है, यानी अलग-अलग इसे तोड़ करके अलग-अलग साइड से देखने पर क्या दिखेगा उसे बनाना है। और यह पूछा जाता है ईडी के पेपर में पच्चीस, पच्चीस, हाँ पच्चीस नंबर का, सॉरी बीस नंबर का ये पेपर में क्वेश्चन आता है। सबसे पहले देखिए इसमें जो फ्रंट व्यू हमारा है, फ्रंट व्यू यानी दिखाया है यहाँ पर अरो, फ्रंट व्यू इधर से देखने पर इस ड्राइंग में कौन-कौन सा पार्ट्स दिखाई देगा। तो सबसे पहले जो फ्रंट व्यू हम देख रहे हैं इसका बेस जो दिया है यहाँ से और यहाँ तक दिया है बीस, बाईस और बीस, तो सबको ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा बीस, बीस चालीस और बाईस कितना हो जाएगा सिक्सटी टू यानी बासठ हो जाएगा। तो इसका हम बेस सबसे पहले बासठ एम एम का, यहाँ पर ऑल डायमेंशन इन एम एम होता है, ऑल डायमेंशन All dimension in M M. Drawing में जो भी डायमेंशन दिया रहेगा वो टोटल एम एम में होता है। आप लोग इसे बोर्ड में पेपर देंगे तो वहां पर लिखना पड़ता है कि ऑल डायमेंशन इन एम एम में होता है, यानी ऑल डायमेंशन इन एम एम। तो फ्रंट व्यू का बेस हमारा हो गया 62, यहाँ पर 62 एम एम का एक बेस लाइन खींच लेंगे। उसके बाद से क्या करेंगे, सबसे आसान तरीका बना बता रहे हैं इसको बनाने के लिए जो orthographic Projection होता है। सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक हम लेंथ देखेंगे, जितना लेंथ रहेगा उसका हम फ्रंट व्यू का बेस बना लेंगे। उसके बाद से क्या करेंगे, जितना इसका हाइट होगा, फ्रंट व्यू का जितना हाइट होगा वह क्या हो जाएगा, वही इतना यहाँ पर फ्रंट व्यू में हाइट हो जाएगा। तो इसका हाइट दिया हमको 40 एम एम दिया है। यहाँ पर देखिए आप लोगों को दिखाई नहीं देगा, वैसे जूम करके देखेंगे तो 40 एम एम हमारा दिया है, फ्रंट व्यू का हाइट दिया है। तो हम कितना ऊपर चले जाएंगे, 40 एम एम ऊपर चले जाएंगे। अब फिर से हम क्या करेंगे, 62 एम एम फिर से राइट साइड में आ जाएंगे और नीचे आएंगे, एक बॉक्स हमारा बन गया। अब हमारा ये जो बॉक्स बना है इसी में हमारा फ्रंट व्यू का जो बनेगा ड्राइंग टोटल इतना ही में हमारा फ्रंट व्यू का ड्राइंग बनेगा। अब इसमें हम देखेंगे कौन कौन सा पार्ट्स दिखाई दे रहा है, कौन सा पार्ट्स अंदर गया है, कौन सा पार्ट्स छुपा हुआ है। तो इसमें देखिए हम यदि फ्रंट व्यू देखते हैं तो हमें ये वाला हिस्सा दिखाई देगा, ये वाला हिस्सा दिखाई देगा, यानी हमें जो फ्रंट व्यू से दिखाई दे रहा हिस्सा वह दिखाई दे रहा है, ए दिखाई दे रहा है, यानी हम यहाँ पर एक नामांकन के कोडिंग कर दिए हैं, ए से कोडिंग किए हैं, इस वाले पार्ट्स को जितना दिखाई दे रहा है ए से कोडिंग किए हैं। तो हमें केवल ए वाला पार्ट जो है इधर से सामने से दिखाई देगा। जब आप इस साइड से देखेंगे, जैसे मान लीजिए हमारे पास मान लीजिए यदि मार्कर ही है, जैसे मार्कर ले लीजिए, आपको ऐसे में दे दिया है थ्री डी, यानी इस साइड से भी देख सकते हैं, ऊपर से भी देख सकते हैं और इस साइड से देख सकते हैं। जब फ्रंट व्यू देखेंगे, इसको यदि फ्रंट व्यू मानते हैं तो इस साइड से देखने पर इसका जो मार्कर का ये वाला जो पार्ट है यही केवल दिखाई देगा। यदि इस साइड से देखेंगे, मान लीजिए यदि राइट साइड से देखते हैं तो यह वाला जो पार्ट्स है यह दिखाई देगा और यह एक रेक्टेंगल के रूप में दिखाई देगा, आयताकार के रूप में दिखाई देगा, और ऊपर से भी देखेंगे तो इसका रेक्टेंगल ही दिखाई देगा। तो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे इधर से देखेंगे तो केवल ये वाला पार्ट्स केवल दिखाई देगा, यानी इतना हमें दिखाई देगा इस साइड से, इतना दिखाई देगा हमें इस साइड से ए वाला पार्ट्स दिखाई देगा। तो हम इसको बना लेते हैं। यहाँ पर बीस एम एम यहाँ पर आ गए, बाईस एम एम उसके बाद से बीच में कटा हुआ है, नीचे यानी खाली है, नीचे होल है, तो हम ऊपर चले जाएंगे। कितना एम एम ऊपर जाना है, यहाँ पर दिया है ट्वेल्व एम एम, तो ट्वेल्व एम एम ऊपर चले जाएंगे। उसके बाद से ट्वेंटी टू एम एम यहाँ पर दिया है, तो फिर से राइट साइड में आएंगे और ट्वेल्व एम एम नीचे आ जाएंगे, तो हमारा ए वाला पार्ट्स नीचे का जो पार्ट्स है बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कुछ तिरछा कटा हुआ है और यह कितना कटा हुआ है, तो यहाँ से जो है फाइव एम एम दूरी पर जा कर के ये मिल गया है, फाइव एम एम दूरी पर जा कर के ये मिल गया है, और ये भी तो हमको दिखाई दे रहा है।
फ्रंट व्यू से ये भी दिखाई देगा, सी वाला जो पार्ट्स है फ्रंट व्यू से दिखाई देगा, दिखाई देगा तो हम इसको क्या कर लेंगे, ऊपर मिला लेंगे और यहाँ पर मिला लेते हैं। उसके बाद से हम क्या करेंगे, जितने भी हमें यहाँ पर जो कॉर्नर दिखाई दे रहे हैं इसी को हम स्केल की सहायता से ऊपर लेकर चले जाएंगे। ऐसे ऐसे डाटेड डाटेड करके हम इसको ऊपर लेकर चले जाएंगे। जहाँ जहाँ पर भी कॉर्नर यानी कॉर्नर दिखाई दे रहा है उसको हम ऊपर लेकर चले जाएंगे। फिर से यहाँ से भी लेकर चले जाएंगे, यहाँ से भी लेकर जाएंगे और इस साइड से भी लेकर जाएंगे। अब हमको बनाना है टॉप व्यू। अब देखिए टॉप व्यू ऊपर से दिखाई देने पर हमें देखने पर क्या क्या दिखाई देगा, तो ऊपर से देखने पर हमें ए वाला पार्ट दिखाई देगा, यहाँ से ए वाला पार्ट्स हमें दिखाई देगा और ए वाला भी पार्ट्स जो चपटा है ये भी हमें दिखाई देगा थोड़ा मोड़ा। अब हम ऊपर से देखेंगे तो ये हमारा जो क्या हो गया, एक बात होता है जो फ्रंट व्यू का बेस होता है वही टॉप व्यू का भी बेस होता है। आप इसे कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, फ्रंट व्यू और टॉप व्यू का बेस हमेशा सेम होता है। फ्रंट व्यू और टॉप व्यू का बेस हमेशा सेम होता है। जो फ्रंट व्यू का हमारा बेस मिला था 62, तो टॉप व्यू का बेस हो जाएगा 62, वही हो जाएगा। उसके बाद से इसका जो है फ्रंट टॉप व्यू का जो है दिखाई दे रहा है, ब्रीथ दिखाई दे रहा है ऊपर से देखने पर, वह क्या हो जाएगा, यहाँ पर हाइट हो जाएगा। वही टॉप व्यू ऊपर से देखने पर जो हमें ब्रिज चौड़ाई दिखाई दे रहा है इसका, वह क्या हो जाएगा, इसका हाइट हो जाएगा यहाँ पर के। और उसके बाद हम यहाँ पर भी एक बॉक्स बना लेंगे और इतना ही में हमारा जो है टॉप व्यू अब कट पीट कर अंदर जो दिखाई देगा वह क्लियर लाइन होगा और जो नहीं दिखाई देगा वह डॉटेड लाइन से दिखाई दे दिखाते हैं। तो ऊपर से हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पर एक कटा हुआ भाग है, इतना हॉलो है तो हमें क्लियर दिखाई देगा, इतना पार्ट्स में क्लियर दिखाई देता है। और यहाँ पर देखिए यहाँ जो कटा था फाइव एम एम यहाँ से छोड़ करके हम फाइव एम एम छोड़ करके यहाँ पर मिला लेते हैं और नीचे जो है वह भी क्लियर दिखाई देगा तो हम इसको भी मिला लेते हैं। अब क्या करते हैं, यहाँ पर या तो आप यहाँ पर एक कंपास ले लीजिए, कंपास का नोक यहाँ पर रखिए और पेंसिल का नोक सबसे पहले इसको यहाँ पर सीधा मिलाएंगे स्केल की सहायता से, और यहाँ पर कंपास का नोक और यहाँ पर पेंसिल का नोक रख करके एक चाप काटेंगे जो एक्स एक्सिस जो रेफरेंस लाइन है एक्स एक्सिस के सापेक्ष यहाँ पर लेकर आ जाएंगे और फिर से सीधा लेकर आएंगे और यहीं से जहाँ तक एक कंपास आया रहेगा वहाँ से नीचे हम लाइन मिलाते जाएंगे और इधर से भी लाइन मिलाते जाएंगे। और अब देखेंगे जो हमारा साइड व्यू से देखने पर दिखेगा वह टॉप व्यू का जो ब्रीथ होगा वह इसका क्या हो जाएगा, हाइट हो जाएगा। जो टॉप व्यू का ब्रीथ होगा वह इसका हाइट नहीं होगा, सॉरी बेस होगा, और फ्रंट व्यू का जो हाइट होगा वह साइड व्यू का हाइट हो जाएगा। फ्रंट व्यू का हाइट और साइड व्यू का जो हाइट होता है यह सेम होता है। इतना ही में जो है अब साइड व्यू का हमारा ड्राइंग बनेगा। इधर से देखने पर डी वाला, डी वाला जो पार्ट्स दिखाई दे रहा है ये दिखेगा और सी वाला पार्ट्स दिखाई देगा, तो हम उसको बना दिया। और अंदर से जो कटा हुआ पार्ट्स है इसको जो हमें फ्रंट नहीं दिखाई देगा यह डाटेड डाटेड लाइन से हम दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स orthographic Projection ये थोड़ा हार्ड था, इसके पहले वाले वीडियो हम इजी वे में समझाएं, सबसे पहले उसे आप देख लीजिएगा, उसके बाद यदि समझ जाते हैं तो इसे आप आसानी से समझ सकते हैं। उसके बाद से आते हैं अगले वीडियो में हम चार्ट पेपर और ड्राइंग बोर्ड पे, उसमें लाइव जो हम बनाएंगे उसे दिखाएंगे, यानी ऐसा फिगर दिया रहेगा और उसे हम आपको बना बना करके दिखाएंगे कैसे एक एक स्टेप कैसे आगे बढ़ा जाता है। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप इसे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और यदि कहीं पर भी दिक्कत हो समझने में तो कमेंट करके बताइएगा, ताकि अगले वीडियो में हम आपके उस जहाँ पर दिक्कत हो रही है समझने में उसे दूर कर सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।